हेलो साथियों, तो आपकी ये सिक्स क्लास है material technology जो चल रही है। पिछली क्लास में मैंने आपको टिम्बर बता दिया था, टिम्बर का ही दूसरा पार्ट आपको इस क्लास में मिल जाएगा। तो जितने भी AE JE के एग्जाम है, चाहे वो mp sub engineer का हो, UPSSSC je का हो, ssc je का हो या रेलवे JE का हो ना, सभी के लिए आपके उपयोगी है बहुत ज़्यादा। तो आप इसको अच्छे से समझें। हिंदी मीडियम के बच्चे हों चाहे इंग्लिश मीडियम के बच्चे हों, दोनों के लिए ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासेस है, जिसमें कि आपको सिर्फ समय ना रटना बिल्कुल भी नहीं है, है ना। तो आप ब्रीफ सा डिस्क्रिप्शन है मेरा, तो आपको पहले बता चुका हूँ मैं सब कुछ क्लियर, तो जहाँ पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं ना। अब देखते हैं प्रोसेसिंग ऑफ टिम्बर, यानी कोई भी ट्री है, मैंने आपको बोला था ट्री है, उससे अगर आपको टिम्बर बनाना है तो क्या प्रोसेस रहता है। देखो जहाँ पे आप देख सकते हो, जहाँ से ट्री है पहले टिम्बर को काटेंगे, क्लियर, यानी ये फैलिंग ऑफ ट्री, यानी पहले गिराएंगे काट के, ओके। उसका सीजनिंग, यानी ये देख रहे हो सीजनिंग हो रही है, कहाँ हो रही है इसमें, इसी यहीं पे हो जाएगा ना सीजनिंग। अच्छा, सीजनिंग के लिए कब ऑप्टिमल मॉइस्चर कंटेंट कितना रहना चाहिए, 10 से 12%, ये आपको याद रखना है। मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज बताता जाता हूँ, उसे नोट कर लेना। 10 से 12% जो ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट रहता है किसका, टिम्बर का, क्लियर। उसको कन्वर्ट कर देंगे, यानी इसको सुटेबल शेप में आप काट देंगे, ये कन्वर्ट कर दिया आपने, क्लियर। इसका प्रिजर्वेशन करेंगे, यानी इसको सुरक्षित रखने के लिए इस पर कोई लीप लिपाई वगैरह कर देंगे, पुताई वगैरह कर देंगे, और दूसरे मेथड रहते हैं वो कर देंगे, उसे बोलते हैं प्रिजर्विंग, क्लियर। इस प्रकार से टोटल टिम्बर की प्रोसेस आपकी रहती है, जहाँ से क्वेश्चन आपके बनते हैं वो मैं आपको बताता जाता हूँ, क्लियर। तो जहाँ पे इंपोर्टेंट यही है कि आप जो है ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट कितना रहना चाहिए, सूखने के बाद टिम्बर में 10 से 12% रहना चाहिए ना। अब देखें फेलिंग ऑफ ट्री, इसमें आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है, जो एक ऑप्टिमम एज जो ट्री की मानते हैं वो 50 से 100 ईयर तक मानते हैं ना। तो जो आप, मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा, पहले आपको बता दिया, क्लियर। तो आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ही आपको पढ़ना है ना। एंड इसमें आप चलेंगे, सीजनिंग ऑफ टिम्बर बोला है, तो newly felled tree contain approximate 50% of water by the weight, यानी कि अगर आप नया नया ट्री गिराएंगे तो उसमें 50% यानी तो उसका टोटल वेट है ना, उसका 50% लगभग जो है उसमें वाटर रहता है। क्या रहता है, वाटर, यानी कि सेप रहता है, पानी रहता है, क्लियर, तरल पदार्थ रहता है उसमें, क्लियर। अच्छा, और सुखाने के बाद कितना बचना चाहिए, सीजनिंग के बाद कितना बचना चाहिए, जो कि मैं बार बार बताना बता रहा हूँ आपको, 10 से 12% जो है ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट उसमें बचना चाहिए ना। इसके बाद इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, this water timber generally fond of from the sap और फ्रॉम द मॉइस्चर, यानी दो प्रकार से आपका पानी रहता है, फ्री वाटर और बंड वाटर, जहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछा गया। During seasoning the timber free from and remove and the point at it is completely. अच्छा, कट गया है आगे जो था, रुको मैं इसका देखता हूँ क्या आगे, थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक हो जाती है।
इसके आगे क्या था वो मैं आपको देख के बता रहा हूँ ना, थोड़ा सा वेट करें। चलो छोड़ो, कुछ इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट होता तो मैं आपको हाईलाइट कर देता ना। अब देखो सीजनिंग की जो मेथड रहती है, सबसे मेन इंपॉर्टेंट आपको बता दिया था, दस से बारह परसेंट जो रहता है आपका क्या रहता है, मॉइस्चर रहता है। इसकी मेथड देख लीजिए, एक तो रहती है बॉलिंग, यानी आप उबाल के कर सकते हो, इलेक्ट्रिकल सीजनिंग यानी इलेक्ट्रिकल से आप कर सकते हो, नील सीजनिंग यानी भट्टी में आप सुखा सकते हो, वाटर सीजनिंग भी रहती है और केमिकल सीजनिंग भी रहती है। पांच प्रकार की रहती है, जहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं। जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताता जाऊंगा ना। बॉलिंग के लिए क्या है आप देखें, वही है one of the quickest method है, clear, available for the seasoning but comparatively more costly, जो मोर कॉस्टली रहती है, जो इंपॉर्टेंट हुई मैं आपको बता दूंगा, जहाँ से आपको ये चीज़ आपको याद रखना, क्लियर। इलेक्ट्रिकल सीजनिंग आप क्या कह लेंगे, मोर, मोर कॉस्टली रहती है। It is the method seasoning the alternate current is pass through the timber which is the, तो यहाँ पर कुछ नहीं, बस नाम याद रखना आपको। नील सीजनिंग में आपको क्या है, टेम्परेचर जो रहता है पैंतीस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। आपको अगर कुछ नोटिस करना, याद नहीं करना, बस फोकस कर लो एक बार ना, इसमें से नाम याद कर लो तो कुछ है नहीं। वाटर सीजनिंग में आपको क्या याद रखना, it is the method seasoning in which the timber suitable size, वो ही है, क्या है, कुछ काम की चीज़ है इसमें, इसमें कुछ काम की चीज़ नहीं है, क्लियर। तो आप सिंपल से नाम याद रख सकते हो। केमिकल सीजनिंग, केमिकल भाई साहब केमिकल के द्वारा करती है, वही नॉर्मल चीज़ है। अच्छा आगे चलते कन्वर्जन ऑफ टिम्बर, यानी टिम्बर को सुटेबल साइज में कन्वर्ट करते हैं, उसके बारे में आप आगे पढ़ेंगे, क्लियर। तो जहाँ पर देखो सिर्फ आपको नाम याद करना, कुछ अलग से चीज़ें इनके बारे में तो मैं आपको अलग से बता, बता दूंगा ना। कन्वर्जिंग ऑफ टिम्बर में आप देखें तो कौन कौन सी मेथड रहती है, एक रहती है ऑर्डिनरी मेथड। अच्छा जहाँ से कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है, clear. It, it is the method of sawing which the sawsers are the made tangential to the annual ring. तो ये आपको याद रखना, आपसे पूछे कौन सी मेथड में जो टेजेंटियल रिंग के टेजेंटियल आप काटते हो, क्लियर। तो आपको याद रखना वो कौन सी मेथड रहती है, ऑर्डिनरी मेथड रहती है, क्लियर। अच्छा the most general economical and easiest method, तो सबसे मोस्ट यानी सबसे ज़्यादा यूज होती है जनरली, और इकोनॉमिकल भी है और ईजीएस्ट भी है, क्लियर। और क्या इंपॉर्टेंट है इसमें से वो मैं आपको बता देता हूँ। Economical than the other method, सबसे ज़्यादा इकोनॉमिकल मेथड, क्लियर। आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कौन सी जो है कंजर्वेशन को मेथड कौन सी सबसे ज़्यादा इकोनॉमिकल है, तो कौन सी है, ऑर्डिनरी मेथड। और ऑर्डिनरी मेथड में क्या, टेजेंटियल टू द रिंग्स जो आप काटते हैं।
एक है क्वार्टर मेथड, इसमें क्या करेंगे, क्वार्टर यानी क्वार्ट मतलब क्वार्टर के हिस्से में थोड़े छोटे छोटे हिस्से में आप काटेंगे, जो कटी है इस प्रकार से। इसमें देखते हैं it is the method of sawing in which the cut are made right angle to each other. Clear, ध्यान रखना इसमें क्या राइट एंगल पर आप काटते हैं बिल्कुल ईच अदर। देखो जिन एक दूसरे इधर से कट रहे हैं उधर से कट लगाना है, एक दूसरे क्या 90 एंगल पे है, तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। Section obtain the method I bend the traverse direction, छोड़ दो कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। टेजेंटियल स्विंग, क्लियर, तो इसमें क्या रेडियल डायरेक्शन होता है। देखो मेडुलर एक्स यहाँ पे है, हम्म, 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 तो जहाँ पे भी आप देख लें, बस नाम ही याद रखें आप, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। रेडियल डायरेक्शन में रहती है कौन सी मेथड, रेडियल स्विंग, तो कुछ नहीं है, नाम आप याद रखें। इसके बाद चलते हैं प्रिजर्विंग ऑफ टिम्बर पर। क्लियर, प्रिजर्विंग ऑफ टिम्बर में क्या कर सकते हैं आप, जिसको ड्यूरेबल बनाने के लिए फंगीज वगैरह अटैक ना करे इसलिए आप सुरक्षित रखते हैं, उसी को कहते हैं प्रिजर्विंग ऑफ टिम्बर। इसमें क्या क्या यूज होता है ध्यान रखना। A S U treatment use होता है, जो कि ऑप्शन जहाँ से क्वेश्चन होता था कहाँ बनाता है, स्टोन बनाता, वहाँ पूछा था which of the following is not a preserving of stone, तो ये किसके लिए यूज होता है, ए एस यू किसके लिए यूज होता है, जी यूज होता है टिम्बर के लिए। क्लियर, अच्छा इसे ध्यान रखना, एक देहरादून है ना, देहरादून पे एक वो है आपकी लैब वहाँ पर बनाया जाता है, कई बार पूछा जाता है कहाँ पर बनाया गया, देहरादून में बनाया गया। केमिकल सेल से भी आप इसको प्रिजर्व कर सकते हो, जैसे कोलतार है, श्रियो श्रियोसॉट ऑयल है, इसको भी कर सकते हो, सेलियम पेंट और ऑयल पेंट, क्लियर, इससे भी आप लीप के या पोत के आप कर सकते हो। क्लियर, तो सिंपल सी है, इनको रटना नहीं है, याद नहीं करना, जो इंपॉर्टेंट कुछ है नहीं इसमें, है ना। इंपॉर्टेंट होता तो मैं आपको जाना डीपली आपको मैं बताता। जो पहली वाली क्लास थी टिम्बर की वो जाना इंपॉर्टेंट थी। डिफेक्ट ऑफ टिम्बर जब आप कंजर्वेशन करेंगे तब आते हैं, फंगी से भी फंगी के कारण आते हैं, नेचुरल फोर्सेस से आते हैं और सीजनिंग के कारण आते हैं। अच्छा, इसमें जो नेचुरल फोर्सेस से जो डिफेक्ट आते हैं इनकी डेफिनेशन आपसे पूछी जाती है, तो इसके बारे में आप अच्छे से पढ़ लोगे। क्लियर, जैसे कंजर्वेशन कन्वर्जेशन के कारण कौन कौन से आते हैं, चिम्माट आता है। क्लियर, तो नाम याद रखना, चिम्माट क्या होता है जो आपको कभी नहीं पूछा जाता। Diagonal grain, torn grain, bane, clear, ये आपको याद आता आता है। क्लियर, डेफिनेशन में आया जो काफी बार, तो इसको आप ध्यान रखना। Defect is identified the presence of original round surface over the finish section to the timber, यानी राउंड सरफेस में आपका ओरिजिनल जो सरफेस है ना राउंड हो जाता है, उसे बोलते हैं आप बैन। क्लियर, तो ये आपका डेफिनेशन आई है, सेम टू सेम लिखा आएगा राउंड सरफेस वगैरह, तो इसकी आपको ऑप्शन में देखना जो डिफेक्ट का नाम है वो बैन है ना। ब्लू स्ट्रेन, सेप स्ट्रेन ये आपके डिफेक्ट हैं। ब्राउन रॉट, वाइट रॉट ये भी आपके डिफेक्ट हैं। ड्राई रॉट ये किसके कारण डिफेक्ट है, ये देख लाना, जो फंगी के कारण, जितने भी रॉट हैं स्ट्रेन और रॉट। क्लियर, रॉट जो है फंगी के कारण होते हैं। ड्राई रॉट, वेट रॉट क्या होते हैं इस पर नहीं करना ध्यान, ये इंपॉर्टेंट है आपका। क्लियर, नेचुरल प्रोसेस के कारण कौन से रहते हैं, सेक रहता है। क्लियर, तो सेक दो प्रकार रहते हैं, कप सेक, यानी एनुअल रिंग के डायरेक्शन में आपका सेक बन रहा है ऐसे, तो जिसे क्या बोलेंगे, कप सेक। क्लियर। हार्ड सेक क्या रहता है, जो मेडुलर रे के डायरेक्शन में जो आपका ऐसे दिख रहा है, इन इनमें दरारें पड़ जाती हैं, तो उसे क्या बोलते हैं, हार्ड सेक। अच्छा, रिंग सेक क्या रहता है, चलो हार्ड सेक हो गया, कप सेक हो गया, रिंग सेक। तो रिंग सेक क्या होता है, वही मेडुलर रे के डायरेक्शन में होता है रिंग सेक। कप सेक, स्टार सेक देखे, जहाँ से डेफिनेशन आपकी बनी स्टार सेक से, इसमें क्या रहता है, जो बाहर की साइड है ना वो देखो इस प्रकार से होता है, बाहर की साइड जो मैक्सिमम इसकी वो रहती है चौड़ाई, और अंदर की तरफ क्या है सकरा होता जाता है, जो आपको ध्यान रखना है, स्टार सेक हो गया। तो इसकी डेफिनेशन से आपसे पूछा जाएगा, वो धनुष के आकार में मुड़ा, कप से ऐस, कप ऐसा हो गया, जिनसे डेफिनेशन जहाँ से क्वेश्चंस नहीं बनते, क्वेश्चंस बनते आपके जहाँ से रिंग सेक। और इनकी एक बार डेफिनेशन देख लेना आप, एक बार बुक में सिविल बूस्टर बुक लेना, वहाँ पे आपकी लिखी होगी। तो आपको मैंने बोला था सिविल बूस्टर बुक जो है सबके पास होना चाहिए, वहाँ से आप अच्छे से हेल्प ले सकते हैं। तो अब इसके बाद अपने एमसीक्यू पे ही आएंगे, एमसीक्यू के साथ मैं आपको बहुत कुछ इसमें समझा दूंगा ना। तो टिम्बर का पहला वाला पार्ट जाना इंपॉर्टेंट था, इसमें जाना कुछ था नहीं, और जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उसी पे मैं जाना फोकस कर रहा हूँ ना। और कुछ आपको कोई डाउट वगैरह कुछ आपको लगता है तो आप कमेंट में आप पूछ सकते हैं।